नमस्कार स्वागत है आपका बिहारी नियूज में मेरत निसेन भारती अज़ हम बात करेंगे इवाओं के रोजगार को लेकर बिहार समय प्रदेश में करोना ने लोगों को आर्थिक रूप से कमजोर कर दिया है कितने ऐसे लोग थे जिनकी इस करोना के समय में नौकरी चली गई सबसे ज़्यादा परिसानी उन लोगों को हुआ जो रोज गमाते थे और उसी पैसे से उनका उस दिन का भोजन होता था ऐसे में अब भी हर सरकार ने प्रदेश के इवाओं को अपने पैरों पर खड़ा होने का सुनहरा अपसर दे रही है इसे किसे भी तरह के बिजने सुरू करने के लिए सकार 10 लाक रूपे तक कि इस आर्थिक सहायतारासी देगी इसके लिए अहम सर्थिया है कि आर्थिक मदद उसी को मिलेगी जो बारवी पास होगा और उनके लिए समकच कोई डिप्लोमा किया होगा अब कवजादें कि मुखमंतरी उद्दमी योजना के तहट नया उद्द्योग लगाने के लिए अधिक्तम 10 लाक रूपे की रासी परदान की जाएगी इसमें 5 लाक रूपे अनुदान की रूप में और बाकी 5 लाक रूपे कर्ज की रूप में 1% ब्याज पर उपलब्ध करा जाएगा बिहार सरकार ने इसी योजना को जारी करते हुए कहा कि योजनाओं के लिए दी जाने वाली रासी दो टर में उपलब्ध फराई जाएगी अब आईए जान लेते हैं उखमंतरी उवा उद्दमी योजना के लाफ देने का माप डंड क्या है सबसे पहले उन्हें बिहार का निवासी होना होगा कम से कम बार भी पास आईटी आई पॉल टेकनिक डिपलोमा या उनके समकच की कोई डिपलोमा होनी चाहिए इस योजना का लाफ परिवार के किसी एक सदस को दिया जाएगा योजना का लाफ इसी योजना के तहट अधिक्तम 10 लाख रूपे की आर्थिक सहाइता दी जाएगी 50 फिजदी यानि की अधिक्तम 5 लाख का नुदान के रूप में दिया जाएगा मुखमंत्र ईवा उद्धमी ओजना में अपलाई करने के लिए इसकी अधिकारिक वेब साइट उद्धमी.bihar.gov.in पर जाकर अपलाई कर सकते हैं साइट के सबसे उपर में फॉर्म की PDF भी है इसके अलावा अगर कोई बिसेस जनकारी चाहिए तो इसके लिए टॉल फ्री नमबर 18003456124 बर्किंग दीन में सुबह के 10 वजे से साम के 5 वजे तक फोन किया जा सकता है बिहार सरकार की तरफ से अनसुचित जन जाती अती पिछला वर्ग महिला उद्धमी ओजना भी सुरू की गई है इनके लाव हों सर्तों के लिए भी इसी वेबसाइट पर जनकारी ली जा सकती है तो ये थी मुख मंतरी इवा उद्धमी ओजना के वारे में जनकारी बिहार और बिहार से जुड़ू ही और बेसे इंग खबरों के लिए बने रहें बिहारी निवज के साथ मुझे ति जी जाज़त धन्यबाद